अगर आप भी नए साल में सिस्टमेटिक investment plan के माध्यम से निवेश करना चाहते हैं और आने वाले तीन साल में एक बड़ा फंड तैयार करना चाहते हैं तो आज हम आपको बताने वाले हैं कि किस प्रकार से आप अगर अभी के समय में हर महीने दो हज़ार पाँच सौ रुपये निवेश करते हैं तो आने वाले तीन सालों में आपको कितनी रकम मिलने वाली है। अगर आप भी जानना चाहते हैं तो हमारे इस लेख को पढ़ते रहिए, हम आपको सब कुछ डिटेल में बताने वाले हैं। तो चलिए जानते हैं। आज के समय में म्यूचुअल फंड में उसे करना काफिला लोकप्रिय माना जाता है। हर कोई म्यूचुअल फंड के माध्यम से एक छोटी छोटी राशि जमा करके एक बड़ा फंड तैयार कर सकता है। ऐसे में अगर आप भी एक बड़ा फंड तैयार करना चाहते हैं तो हमारे इस आर्टिकल को पढ़ते रहिए, हम आपको सब कुछ डिटेल में बताने वाले हैं कि किस प्रकार से बहुत ही आसानी से एक बड़ी राशि प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए जानते हैं कैसे करें निवेश। अभी के समय में सिस्टमेटिक investment plan के माध्यम से निवेश करना काफी ज्यादा सही माना जाता है और इसके माध्यम से आप निवेश करके काफी बेहतरीन रिटर्न प्राप्त कर सकते हैं। इसकी तहत आप निवेश करके बीस तक रिटर्न प्राप्त कर सकते हैं। ऐसे में अगर आप हर महीने पच्चीस रुपये सिस्टमेटिक investment प्लान के माध्यम से निवेश करते हैं तो तीन साल में आप नब्बे हजार रुपये निवेश करेंगे। इस पर बीस प्रतिशत दिया। अगर हम रिटर्न की बात करें तो आपका कुल फंड एक लाख चौबीस हजार का बनेगा। इसी प्रकार से अगर आप भविष्य के लिए एक बड़ा फंदा तैयार करना चाहते हैं और भविष्य के लिए निवेश करना चाहते हैं तो आप थोड़े-थोड़े पैसे जमा कर सकते हैं और बहुत ही आसानी से निवेश करके एक बड़ा फंड तैयार कर सकते हैं। ऐसे में आप आने वाले नए साल में पैसा निवेश करने की शुरुआत कर सकते हैं और आने वाले तीन सालों में आप बहुत ही आसानी से एक बड़ा फंड तैयार कर सकते हैं। ऐसे में आपको काफी बेहतरीन रिटर्न मिलेंगे, जिसमें आपको काफी कम समय में इतनी ज्यादा रिटर्न मिल रहे हैं। इसमें आप भी निवेश करना चाहते हैं तो आप post office की स्कीम में भी निवेश कर सकते नहीं, या फिर आप स्टॉक मार्केट या फिर म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कर सकते हैं। इन सभी जगह पर आपको काफी अच्छा खासा रिटर्न मिल जाता है। हमने आपको सिस्टमेटिक investment प्लान के माध्यम से निवेश करने के बारे में बताया हुआ है, आपको जहां अच्छा लगता है वहां प्रवेश कर सकते हैं।